हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का लेयर्स Education में। और आज सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें अगर आप टेस्ट सीरीज़ लेना चाहते हैं, ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़, तो आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। ये मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दूँगा। और इससे जब आप पेपर, इस ऐप से जब आप पेपर परचेस करते हैं और अगर इस कूपन कोड का यूज़ करते हैं, ये देखिए आपको दिया हुआ है, ये मैं नीचे बताता हूँ, ये LAYJEB50, तो आपको 50% का फ्लैट डिस्काउंट मिलता है, ठीक है। और इसमें आप सभी प्रकार की टेस्ट सीरीज़ परचेस कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। देखिए आज हम डिस्कस करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे। और ये क्वेश्चन ऐसे हैं जिनको एक तरह से बोला जा सकता है कंफ्यूजिंग क्वेश्चन। इनमें जो वर्ब, जो ऑप्शन आपके आते हैं कुछ कंफ्यूज करने जैसे होते हैं। इनमें ग्रामेटिकल नॉलेज होना आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। बिना ग्रामेटिकल नॉलेज के आप इन क्वेश्चन को ऑब्वियसली गलत करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन। देखिए यहाँ पे मैं आपको कुछ चीज़ें बताऊंगा कि इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए कितने चीज़ों की ज़रूरत है। सबसे पहले यहाँ पे लिखा है blank makes a man perfect. अब ये वैसे तो मैं रोज़ सुनता हूँ और मैं बोलता भी हूँ कि practice makes a man perfect, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पर देखा जाए तो प्रैक्टिस ये भी है और प्रैक्टिस ये भी है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं मुझे कौन सा प्रैक्टिस लेना है, तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर मैक्स जो है वो एक वर्ब है, ठीक है। वर्ब के पहले आपको पता हो तो हमको सब्जेक्ट की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो सब्जेक्ट यहाँ पर मुझे, सब्जेक्ट हमेशा नाउन फॉर्म में होता है, है ना, वर्ब फॉर्म में कभी नहीं होता है। सब्जेक्ट ऑलवेज किस फॉर्म में होता है, नाउन फॉर्म में। आप बोलेंगे कि सर वर्ब फॉर्म में भी तो होता है, मैं पूछूंगा कैसे। आप बोलेंगे सर वो क्वेश्चन मैंने सुना था कि swimming is a good exercise, तो ये स्विमिंग तो वर्ब है, तो भैया स्विमिंग वर्ब बिल्कुल नहीं है, स्विमिंग जो है वो भी एक नाउन है। अगर किसी वर्ब में मैं I N G add कर देता हूँ तो वो वर्ड आपका बन जाता है नाउन। तो यहाँ पर ये एक नाउन है, ठीक है। तो अब मुझे यहाँ ज़रूरत पड़ेगी नाउन की, और जैसा कि आप देख रहे हैं प्रैक्टिस में सी ई लगा हुआ है, तो सी ई जो है ये वाला वर्ड जो है ये आपका नाउन है, इसलिए इसका सही जवाब जो होगा वो होगा प्रैक्टिस, ठीक है। तो practice makes a man perfect. और ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है कि अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं और प्रिपरेशन कर रहे हैं उसमें अगर आपकी प्रैक्टिस बिल्कुल कंप्लीट है तो आपको एग्ज़ाम में सिलेक्ट होने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि यहाँ पर जो मेन चीज़ काम करती है वो करती है प्रैक्टिस। आपने अगर किसी भी चैप्टर को सोल्व किया, मान लीजिए कि आपने पहला चैप्टर किया टेंस, ठीक है, तो टेंस के आपको टेंस पढ़ने के बाद कम से कम 500 क्वेश्चन आपको सोल्व करने चाहिए मिनिमम। और अगर जब आप 500 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो एक ही क्वेश्चन उसमें 10 बार आएगा या 20 बार आएगा। तो जब आप एक क्वेश्चन को 10 या 20 बार कर लेते हैं तो वो वैसे भी आपके दिमाग में छप जाता है, और जैसे आप एग्जाम में जाएंगे तो बिना टाइम वेस्ट करे आप वहाँ पे लगाएंगे प्रैक्टिस। अब जैसे यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाता है तो आपको एग्जाम में सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ती, वहाँ पर डायरेक्ट आप ऑप्शन लगाते हैं। तो ये चीज़ बहुत ज़रूरी होती है, क्योंकि हम भी जब यहाँ क्लास पे पढ़ाते हैं तो एक चैप्टर जब मैं करवाता हूँ, मान लीजिए मैंने टेंस करवाया, तो सबसे पहले टेंस मेरा कम से कम 15 दिन चलता है।
एक एक चीज़ मैं उसमें एक्सप्लेन करता हूँ और पंद्रह दिन चलने के बाद में फिर मैं उसके कम से कम पाँच सौ क्वेश्चन स्टूडेंट से करवाता हूँ, है ना। दो दो सौ क्वेश्चन तो मेरे चैप्टर के साथ साथ में चलते रहते हैं, उसके बाद में थ्री हंड्रेड क्वेश्चन मैं उनको अलग से देता हूँ ताकि वो उनको भी सॉल्व करें और कमांड आए, ठीक है। इसीलिए हमारी क्लास से ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी और थर्टी आउट ऑफ थर्टी इंग्लिश में नंबर आते हैं और उसकी वजह जो है वो यही है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस खुद आगे रह के करवाता हूँ। जिस तरह की प्रैक्टिस ये मैं आपको वीडियो में करवा रहा हूँ, सेम टू सेम प्रैक्टिस मैं क्लास पे करवाता हूँ, तो इस यही वजह है कि नंबर ज़्यादा जाता है। तो अगर आप भी अच्छे से अच्छे नंबर कवर करना चाहते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। प्रैक्टिस क्वेश्चन हमारे पास अवेलेबल है, अगर आप चाहें तो वो आपको मिल सकते हैं। आपको इस नंबर पे मैसेज करना रहता है उसके लिए, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूँ, इस नंबर पे आप मैसेज कर सकते हैं। इसमें आपको सभी प्रकार के प्रैक्टिस पेपर, नोट्स वगैरह सब मिल जाएंगे अगर आप बाहर के हैं। और अगर आप मंदसौर के आसपास के हैं तो आपको कोचिंग लेना ज़्यादा बेनिफिशियल रहता है अगर आप कम समय में सिलेक्शन करवाना चाहते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, ये जो प्रैक्टिस है एस ई, ये वर्ब है, ठीक है। I need your blank, I need your advice, S E, C E, advised, C E D या एस ई डी, बताइए इन चारों में से क्या आएगा। तो देखिए वापस से आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए लिखा है your, your जो है वो एक पॉजिटिव केस है। पॉजिटिव केस के बाद में जो वर्ड आता है वो बाय डिफ़ॉल्ट नाउन रहता है, ठीक है। कैसे, जैसे योर के बाद अगर मैं कोई भी वर्ड बोलूँगा तो वो नाउन ही होगा। योर पेन, योर बुक, है ना, योर, योर फादर, तो ये सारे वर्ड अपने आप में नाउन है। तो मुझे यहाँ नाउन की ज़रूरत है और नाउन आपको पता है कौन सा, सी ई, तो इसलिए यहाँ आ जाएगा I need your advice. Okay, so आगे बढ़ते हैं। ही ब्लैंक अगेंस्ट मी, देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ही ब्लैंक अगेंस्ट मी। अब यहाँ पर मुझे ज़रूरत है सब्जेक्ट के बाद वर्ब की, वर्ब ये बिल्कुल नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे ये कंप्लेनिंग डायरेक्ट आएगा नहीं, कंप्लेंट्स लिखा है और कंप्लेंट लिखा है। अब देखिए वैसे देखा जाए तो कंप्लेन करना कोई रूटीन हैबिट नहीं होती है, रेगुलर हैबिट नहीं होती है कि रोज़ सुबह उठे कंप्लेन करा, रोज़ सुबह उठे कंप्लेन, ऐसा नहीं होता है, है ना। तो ऐसे केस में यहाँ पर ऑप्शन आएगा ही कंप्लेंट अगेंस्ट मी, उसने मेरे बारे में कंप्लेन की। तो कंप्लेन करना जो है वो एक इवेंट है एक तरह से, है ना। जैसे कोई मेरी रोज़ कंप्लेन नहीं करता है, कोई ऐसा नहीं कि एक ही बच्चा रोज़ सुबह उठा सर आप अच्छा नहीं पढ़ाते हो, फिर दूसरे दिन सर आप अच्छा नहीं पढ़ाते हो, फिर तीसरे दिन, तो ऐसा नहीं होता है। ये तो एक बार वो बोलेगा कि सर आप अच्छा नहीं पढ़ाते हो तो मैं अपने आप में सुधार करूँगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चार, bad weather blank our health. Option है अफेक्ट्स, इफेक्ट्स, इफेक्ट और अफेक्ट। तो देखिए यहाँ पर bad weather blank our health, तो इसमें क्या आएगा? तो सबसे पहले तो बैड वेदर आपका सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट के बाद आपको ज़रूरत है वर्ब की, और वर्ब यहाँ पर आप कौन सी है वो आपको देखना है। तो चलिए आप बताइए वर्ब कौन सी है, अफेक्ट है या फिर इफेक्ट है। तो देखिए बैड वेदर के बाद में जो वर्ब होती है वो है आपकी अफेक्ट।
ठीक है। और अगर ये अफेक्ट एक वर्ब है तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए बैड वेदर जो है वो एक सिंगुलर सब्जेक्ट भी है, और अगर ये सिंगुलर है तो इसमें वर्ब के साथ में आपको ऐड करना पड़ेगा एस या ई एस। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो यहाँ पर आएगा अफेक्ट्स, ठीक है। तो ये इसका सही जवाब होगा अफेक्ट्स। तो bad weather affects our health. Question number पाँच, it's time you, it's time, it is time you should study, study, studied या will study. तो यहाँ पर देखिए it is time, ये पास्ट फॉर्म को शो करता है कि इस समय कल, तो it is time you studied, इस समय तुम कल पढ़ रहे थे, ठीक है। तो यहाँ पर आएगा स्टडीड। आगे बढ़ते हैं, question number six, change into passive voice. देखिए लिखा है it is impossible to do this, it is impossible to do this. Option है to do this by it is impossible, okay, it is impossible to have done, okay, this is impossible to be done, it can not be done. तो देखते हैं यहाँ पर देखिए जो ऑप्शन आएगा वो एक बार अपन एक और चेक कर लेते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे वर्ब पे जाइए आप, टू do. अब टू do अगर लिखा है तो मुझे एक चीज़ कंपलसरी चाहिए और वो है टू बी डन। तो सबसे पहले मैं चेक करूँगा ये कहाँ है, टू बी डन यहाँ नहीं है हटाओ, टू बी डन यहाँ नहीं है हटाओ, टू बी डन ये यहाँ पर है, बस तो ये आपका आंसर हो जाएगा। पैसिव वॉइस में हमेशा याद रखिएगा वर्ब से पूरा काम चलता है, है ना, पूरा verb. Seven, I went to the temple with my parents, aunt and cousin sisters. Okay very good. देखिए I went to the temple with my parents, aunts and cousin sister, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या होता है, सबसे पहले तो इसमें दो एरर आ गए अपने पास। दो एरर ये कि एक तो कजिन जो होता है इसके साथ में सिस्टर ब्रदर हम लगाते नहीं है, तो एक एरर तो ये है। दूसरा ये जो टेंपल है इसके पहले द यहाँ पर नहीं लगेगा, क्यों? क्योंकि the temple के आगे तब लगता है जब आप किसी अदर पर्पस से टेंपल जाते हो, किसी और पर्पस से। लेकिन यहाँ पर जैसा कि कुछ लिखा नहीं है कि ये मंदिर क्यों जा रहे हैं, इसका मतलब मैं ये मान के चलूँगा कि ये मंदिर दर्शन करने के लिए जा रहे हैं, तो इनका कोई दूसरा पर्पस नहीं है, तो इसलिए टेंपल के सामने हम द नहीं लगा सकते। द तभी लगेगा जब पर्पस वही होगा इनका, ठीक है। अगला है everybody but was present for the meeting. तो everybody, everybody but he was, everybody but his was, him was, तो एवरीबडी बट हिम, ठीक है, सभी लोग हैं। ये यहाँ पर देखिए सब्जेक्ट आ गया है तो अब ऑब्जेक्ट आएगा, है ना, तो ऑब्जेक्ट जो आएगा तो उस हिसाब से यहाँ पर हमको लेना पड़ेगा हिम, ठीक है, तो ये हिम हो जाएगा। ये जो पीडीएफ फाइल है ये आपको मैं, अ, इसमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा लिंक, ठीक है, तो वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा अभी आपकी एग्ज़ाम है उसमें अगर आप पेडागोगी के नोट्स की रिक्वायरमेंट है आपको, पेडागोगी ग्रेड वन और ग्रेड टू, तो उसके लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं। या फिर अगर आपको जो आपका कॉमन पेपर है, कॉमन पेपर जो है उसका, एक सेकेंड, कॉमन पेपर का अगर आपको प्रैक्टिस सेट चाहिए तो हमने 21 प्रैक्टिस सेट बना रखे हैं, वो भी आप परचेस कर सकते हैं। तो इन सभी के लिए आपको कॉन्टैक्ट नंबर छियानवे पिचासी नब्बे सत्रह उनपचास, इस पर आपको कॉन्टैक्ट करना होगा, ठीक है। अगर आप नए सब्सक्राइबर्स हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इस पर इसी टाइप के बहुत सारे वीडियोस डेली अपलोड होते हैं, ठीक है। यूपी टेट, इसके अलावा samvida शिक्षक, ctet, S S C, S I, M P S I और सभी व्यापम के एग्ज़ाम और एस एस सी के एग्ज़ाम से रिलेटेड वीडियो हम अपलोड करते हैं, ठीक है। चलिए, तो बहुत अच्छी बात है और ये आंसर शीट, ये शीट आपको मिल जाएगी। और इसके अलावा वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट ज़रूर करें कि ताकि मैं और वीडियो बनाऊं। आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है मेक मोर वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो, ठीक है। और लाइक तो करना ही है आपको, और दोस्तों में भी शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये चीज़ें पता चले। क्योंकि अधिकतर लोग क्या करते हैं कि किताबों से पढ़ तो लेते हैं, लेकिन किताबों में होता क्या है कि ये क्वेश्चन दिया है और ये आंसर दिया है कंप्लेंट, अब आपको ही समझना है कि ये क्यों आया, लेकिन यहाँ पर मैं एक एक चीज़ को पूरा एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल।